Hello friends, welcome to number1study. इस वीडियो में हम देखेंगे class 8 english honeydew book का lesson number 4 Bepin Chaudhary's lapse of memory. इस लेसन का line by line explanation. So start करते हैं। वैसे ये लेसन 4 पार्ट में डिवाइडेड है। इस वीडियो में हम इस लेसन का फर्स्ट पार्ट करेंगे। सो, देखते हैं फर्स्ट पार्ट का एक्सप्लेनेशन। वैसे लेसन का नाम है Bepin Chaudhary's lapse of memory. Bipin Chaudhary ये तो एक पर्सन का नाम है, है ना। और क्या बोला है, lapse of memory. Lapse of memory मतलब याददाश्त कमज़ोर होना। सो, इस लेसन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, बिपिन चौधरी जो मेन कैरेक्टर है हमारे इस स्टोरी के, उनकी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। अब फर्स्ट पार्ट का एक्सप्लेनेशन देखने से पहले before you read section read कर लेते हैं। Do you have a good memory? क्या आपकी मेमोरी अच्छी है? Has your memory ever played any tricks on you? कभी आपकी मेमोरी ने मतलब याददाश्त ने कभी आप पर कोई ट्रिक खेला है, मतलब कभी धोखा दिया है आपकी मेमोरी ने आपको कि आपको ना आपकी लाइफ का कोई पार्ट याद ही नहीं आ रहा है, ऐसा कभी हुआ है? Forgetfulness often puts you in a tight spot. Forgetfulness मतलब भूलने की बीमारी। तो ये भूलने की बीमारी आपको ना टाइट स्पॉट में डाल सकती है, मतलब मुसीबत में डाल सकती है कि आपको आपकी लाइफ का कोई पार्ट जो है वो याद ही नहीं आ रहा है। But forgetting a part of your life completely may drive you crazy. मतलब आप चीज़ें भूल रहे हो ये तो आ, अच्छी बीमारी नहीं है, है ना, फॉरगेटफुलनेस। लेकिन ऐसा होना कि आपको आपकी लाइफ का जो पास्ट है वो सब पता है, ठीक है, सारी चीज़ें याद है, लेकिन एक पार्ट, एक पर्टिकुलर डे, एक पर्टिकुलर इवेंट ही ऐसी है कि जो आपको बिल्कुल भी याद नहीं है, आप कम्प्लीटली भूल चुके हो। सारे लोग आपको बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा हुआ था, बट आपको कुछ याद ही नहीं आता है, तो क्या होगा, आप पागल हो जाओगे ना। हाँ, तो ऐसा ही होता है किसके साथ, बिपिन चौधरी के साथ। इन द स्टोरी बिपिन बाबू, अब जो हमारे मेन कैरेक्टर हैं बिपिन चौधरी, इन्हें हम बिपिन बाबू के नाम से रीड करेंगे आगे आने वाले पार्ट्स में। So in the story Bipin Babu goes nearly crazy because he cannot recollect his stay at Ranchi. So इस स्टोरी में हम क्या पढ़ेंगे, जो हमारे मेन कैरेक्टर हैं बिपिन बाबू, ये नियरली क्रेजी, ये पागल ही हो जाते हैं इस स्टोरी में, हम पढ़ेंगे आगे। क्यों? क्योंकि ना इन्हें याद ही नहीं आता कि ये कभी रांची गए थे और वहाँ पे रुके थे। He has never been to Ranchi, he insist. मतलब वो दृढ़ता से कहते हैं कि मैं तो कभी रांची गया ही नहीं था और मुझे कुछ याद भी नहीं है इस ट्रिप के बारे में। Though there are many witnesses to the contrary, what is a suspense all about. लेकिन उनका देखो, उनका कहना है कि वो कभी रांची गए ही नहीं थे, लेकिन ऐसे काफ़ी सारे विटनेसेस हैं जो बताते हैं कि नहीं बिपिन बाबू आप रांची गए थे। ठीक है, सो देखते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी लग रही है, थोड़ी ह्यूमरस भी है।
फर्स्ट पार्ट का line by line explanation. Every Monday on his way back from work, Bepin Chaudhary would drop in at Kalicharan's new market to buy books. Every Monday, her Monday को जो बिपिन चौधरी हैं ये अपने काम से जब वापस जा रहे होते, कहाँ जाते ये? कालीचरण की शॉप में जाते, बुक की शॉप होती है उसकी न्यू मार्केट में, सो वहाँ जाते। Crime stories, ghost stories and thrillers. कौन से स्टोरीज पढ़ना उन्हें पसंद है? Crime stories, ghost stories and thriller stories. He had to buy at least five at a time to last him through the week. वो क्या करते थे? एक साथ ही पांच बुक खरीदते थे और पांचों बुक उनको कब तक चलती थी? एक वीक। मतलब एक वीक में कितने डेज? Seven days. So seven days में वो पांचों बुक रीड कर लेते थे। He lived alone, वो अकेले रहते थे। Was not a good mixer, और वो ना अच्छे मिक्सर भी नहीं थे। गुड मिक्सर मतलब वो लोगों में अच्छे से घुलते मिलते नहीं थे। हैड फ्यू फ्रेंड्स, उनके कुछ ही फ्रेंड्स थे। And didn't like spending time in idle chat, और उन्हें ना अपना जो टाइम है जिसे हम कीमती समय बोलते हैं, वैल्यूएबल टाइम, वो इडल चैट पे स्पेंड करना बिल्कुल पसंद नहीं था। इडल चैट मतलब कैसे? जैसे आपकी मम्मी और आपके घर के साइड में रहने वाली आंटी जब मिलते, जो बातें करते, तो वो कोई उतनी इंपॉर्टेंट बातें होती नहीं है, बट वो करते हैं, है ना, फालतू की बातें होती है, ऐसे ही नॉर्मल टॉपिक की इंपॉर्टेंट नहीं रहती। सो इन बातों को बोला जाता है इडल चैट। तो इडल चैट पे अपना कीमती समय स्पेंड करना बिपिन बाबू को बिल्कुल पसंद नहीं था। Today at Kalicharan's, Bipin Babu had the feeling that someone was observing him from close quarter. अब जब वो आज कालीचरण की शॉप में थे, बुक की शॉप में, तो वहाँ पे उन्हें ऐसा फील हुआ, ऐसा महसूस हुआ that someone was observing him, कि कोई उन्हें ना ऑब्जर्व कर रहा है from close quarter. He turned round and found himself looking at a round-faced, meek-looking man who was now broke into a smile. तो फिर जब वो राउंड मतलब टर्न करते हैं और देखते हैं तो क्या देखते हैं कि उन्हें वहाँ पर एक पर्सन दिखता है जो राउंड फेस होता है, ठीक है, उसका फेस राउंड होता है, मिक लुकिंग, मिक मतलब क्वाइट हम्बल बोल सकते हैं, ऐसा पर्सन वो होता है। Who now broke into a smile. अब क्योंकि बिपिन बाबू ने टर्न कर कर देखा है ना, सो कोई पर्सन हमारी तरफ देखता है तो हम स्माइल करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे तो वो पर्सन कब से देखे जा रहा था बिपिन बाबू को, अब बिपिन बाबू भी उसे देख रहे हैं, सो वो अब क्या करने वाला था, स्माइल करने वाला था। I don't suppose you recognise me. और यहाँ पर वो पर्सन बोलता है कि मुझे नहीं लग रहा है कि आप मुझे पहचान नहीं रहे हो, ठीक है, मुझे लग रहा है कि आप मुझे पहचान नहीं पा रहे हो। Have you met before, ask Bipin Babu. Bipin Babu पूछते कि क्या हम दोनों कभी पहले मिले हैं। The man look greatly surprised. और ये देखो अब वो पर्सन कितने टाइम से देखे जा रहा था बिपिन बाबू को, है ना, इसका मतलब वो पहचानता होगा बिपिन बाबू को। और आ, बिपिन बाबू क्या पूछ रहे हैं कि क्या हम दोनों कभी पहले मिले थे? ये क्वेश्चन जैसे ही सुना उस पर्सन ने, वो तो सरप्राइज्ड हो जाता है। We met every day for a whole week. क्या बता रहा है कि हम तो एक कंप्लीट वीक में हर डे मिले थे। I arrange for a car to take you to Hundru Falls. क्या बता रहा है कि मैंने तो आपके लिए कार अरेंज की थी, कहाँ जाने के लिए? हुदरू फॉल्स जाने के लिए। देखो यहाँ पे पिक्चर में हम देख पा रहे हैं, ये जो पर्सन है ये है हमारे मेन कैरेक्टर बिपिन बाबू। ये कालीचरण है इनकी शॉप, और ये पर्सन है, न्यू एंट्री हुई है स्टोरी में, ठीक है, न्यू कैरेक्टर। अब तक दो देखे थे हमने, एक बिपिन बाबू और कालीचरण। अब नया पर्सन आया है, इसका नाम हम आगे देखेंगे। अब ये क्या बता रहा है कि मैंने ही आपके लिए कार अरेंज की थी हुदरू फॉल्स जाने के लिए। कब की बात है? इन 1958 की, इन रांची। कहाँ की? रांची की। My name is Parimal Ghosh. अब इस थर्ड कैरेक्टर का नाम क्या है? Parimal Ghosh. Ranchi. Now Bipin Babu realise that it was not he but this man who was making a mistake. अब बिपिन बाबू यहाँ पर रियलाइज करते हैं कि वो मैं नहीं हूँ, ये पर्सन खुद है जो मिस्टेक कर रहा है, क्योंकि बिपिन बाबू ने जब उसको देखा तो उन्होंने पहचाना नहीं है ना, तो बिपिन बाबू को लगा कि ये पर्सन मुझे पहचानता है और मैं इसे नहीं। और जब उसने बोला कि हम रांची के ट्रिप में मिले थे, तो यहाँ पर तो बिपिन बाबू को पता है कि वो कभी रांची गए ही नहीं, तो इसीलिए वो क्या सोचते हैं कि मैं नहीं, ये पर्सन ही गलत है, यही मिस्टेक कर रहा है। Bipin Babu had never been to Ranchi. Bipin Babu का कहना क्या है कि वो कभी रांची गए ही नहीं। He had been at the point of going several times. हाँ, उन्होंने काफ़ी बार ये सोचा था आ, कि मुझे रांची जाना है, बट नेवर मेड इट, लेकिन वो कभी गए नहीं है। He smiled and said, do you know who I am? फिर वो स्माइल करते बिपिन बाबू और पूछते, क्या आप जानते हो मैं कौन हूँ? The man raised his eyebrow, वो अपने आईब्रो को रेज्ड करता है, बिट हिज टंग, अपनी टंग को बिट करता है, एंड सेड, क्या बोलता है, do I know you, who doesn't know Bipin Chaudhary? क्या पूछ रहे हो, मैं आपको पहचानता हूँ। अरे बिपिन चौधरी को कौन नहीं पहचानता। Bipin Babu now turn towards the book shelves and said, still you are making a mistake. अब बिपिन बाबू बुक शेल्व्स की तरफ टर्न हो जाते हैं और बोलते हैं कि आप अभी भी मिस्टेक कर रहे हो। One often does, I have never been to Ranchi, मैं कभी भी रांची नहीं गया हूँ। और ऐसी मिस्टेक मतलब कोई भी करता है, है ना, मतलब बिपिन बाबू को लग रहा है कि किसी और पर्सन को आ, इन्होंने देखा था, किसी और पर्सन को मिले थे, यहाँ पे ये मिस्टेक कर रहे कि मुझे समझ रहे वो person. The man now laughed aloud, ये सुनकर वो मैन जो है वो हंसने लगता है जोर से।
What are you saying, ये आप क्या बोल रहे हो mister Chaudhary? You had a fall into Hundru and cut your right knee. आप हुदरू में गिरे थे और आपके राइट नी पर, घुटने पर कट लगी थी। I brought you iodine, और मैंने आपके लिए आयोडीन लेकर आया था, मतलब चोट लगी थी ना, उसे क्योर करना था, इसलिए आयोडीन लगाया। I had fixed up a car for you to go to Neta Netarhat the next day. और बताते हैं कि मैंने नेक्स्ट डे और कार अरेंज की थी आपको कहाँ जाने के लिए, नेटाहाट, ठीक है। But you couldn't because of the pain in the knee, लेकिन आप नहीं जा पाए क्योंकि आपके नी में, आपके घुटने में पेन था। कांट यू रिकॉल एनीथिंग, क्या आपको कुछ भी याद नहीं है? Someone else you know who also in Ranchi at that time. मैं एक और पर्सन को जानता हूँ जो उस टाइम पे रांची में था, मिस्टर दिनेश मुखर्जी। अब ये फोर्थ कैरेक्टर, अब तक हमने कितने देखे थे? थ्री। एक बिपिन चौधरी, नेक्स्ट कालीचरण, थर्ड था परिमल घोष। अब नए कैरेक्टर की एंट्री हुई है मिस्टर दिनेश मुखर्जी। इसके बारे में कौन बता रहा है? परिमल घोष, जो कि एक नया पर्सन है। वो बता रहा है बिपिन बाबू को कि सेम टाइम पे वहाँ पर मिस्टर दिनेश मुखर्जी भी थे। You stayed in a bungalow, आप कहाँ रुके थे? बंगलो में। You said you didn't like hotel food and would prefer to have your meals cook by a बावर्ची। और आपने कहा था कि मुझे होटल का खाना पसंद नहीं है, मैं क्या प्रेफर करता हूँ, एक बावर्ची के हाथ का बना हुआ खाना ही प्रेफर करता हूँ। Mister Mukherjee stayed with his sister, और मिस्टर मुखर्जी अपने सिस्टर के साथ रुके हुए थे वहाँ पे। You had a big argument about the moon landing, remember? Moon landing मतलब स्पेसक्राफ्ट जब मून के सरफेस पर अराइव होता है ना, उस बात को लेकर आपकी बिग आर्ग्यूमेंट हुई थी। क्या आपको ये याद नहीं है? ये सब कौन याद दिला रहा है? परिमल घोष, है ना, किसे? बिपिन बाबू को। I will tell you more, मैं आपको और बताता हूँ और एक्स्ट्रा चीज़ें बताता हूँ। You always carried a bag with your books in it on your sightseeing trip. आप अपनी साइट सीइंग जो ट्रिप होती है वहाँ पर आप अपनी बैग लेकर जाते हो जिसमें बुक्स होती है। Am I right और नॉट, क्या मैं सही हूँ या गलत हूँ? बिपिन बाबू स्पोक क्वाइटली। अब देखो बिपिन बाबू क्या बोलते हैं, his eyes still on the books, लेकिन बोलते बोलते उनकी आंखें कहाँ होती हैं? उनकी बुक पर ही होती है। Which month in fifty eight are you talking about. अब देखो उस पर्सन ने बताया तो है 1958। अब बिपिन बाबू पूछ रहे हैं कि अच्छा ठीक है बताओ 1958 का वो कौन सा मंथ है जिस मंथ में हम लोग रांची में मिले थे। The man said October. Man ने क्या बताया कि हम अक्टूबर में मिले थे। No sir said Bipin Babu. अब बिपिन बाबू क्या बोल रहे हैं, नहीं, I spent Puja in 58 with a friend in Kanpur. मैं 58 के अक्टूबर मंथ में मैं कहाँ था, मैं मेरे फ्रेंड के घर था कानपुर में, पूजा थी उसके घर में। You are making a mistake, आप ना कुछ गलती कर रहे हो। गुड डे बोलते हैं बिपिन बाबू, ठीक है, उस पर्सन को।
But the man didn't go, और वो निकल जाते, बट ये जो मैन है ये नहीं जाता। Nor did he stop talking, लेकिन वो अपना बोलना बंद भी नहीं करता। Very strange. One evening I had tea with you in a veranda of your bungalow. अब देखो वो पर्सन क्या बता रहा है कि एक इवनिंग हम दोनों चाय पी रहे थे, पी रहे थे आपके बंगलों के वरांडा में। You spoke about your family, और तब ना आपने मुझे अपनी फैमिली के बारे में बताया था। You said you had no children, आप बता रहे थे कि आपके कोई बच्चे नहीं है। And that you had lost your wife ten years ago, और आपने बताया था कि दस साल पहले आपने अपनी वाइफ को भी खो दिया है, मतलब उनकी डेथ हो गई होगी। Your only brother had died insane, और पागलपन की वजह से आपके ब्रदर की भी डेथ हुई थी। Which is why you didn't want to visit the mental hospital in Ranchi, और यही रीज़न था कि आप रांची के मेंटल हॉस्पिटल को विजिट नहीं करना चाहते थे। When Bipin Babu had paid for the books and was leaving the shop, the man was still looking at him in utter disbelief. अब जब बिपिन बाबू की बुक्स खरीद कर हो गई, वो पैसे पेड कर देते हैं, बिल पे करते हैं, ठीक है, और वो वहाँ से जब जा रहे होते, वो जो मैन है परिमल घोष, वो अभी भी उन्हें देख रहा होता है। और कैसे, अटर डिसबिलीफ। अटर डिसबिलीफ मतलब कंप्लीट सरप्राइज। वो सरप्राइज था कि, कि कैसा पर्सन है, हम लोग कंप्लीट एक वीक साथ थे, इतनी सारी बातें इस पर्सन ने मुझे बताई थी और इसे याद ही नहीं है कि ये रांची गया था। ये बोल रहा है कि मैं तो रांची गया ही नहीं था। तो यहाँ पे हमने देखा ना कि कैसे बिपिन बाबू अपने लाइफ का, अपने पास्ट का एक जो पार्ट है, एक इवेंट, एक ट्रिप यहाँ पर हम बोल सकते हैं रांची की, वो कम्प्लीटली भूल चुके हैं। अब नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे क्या।